दोस्तों फोटोग्रोफी में या वीडियोग्रोफी में लाइट को शेप करना एक बहुती कमाल का आर्ट होता है अगर हमारे पास में सही लाइट शेपिंग टूल्स हो तो हमारी जो फोटोज हैं या हमारे जो वीडियोज हैं वो बिलकुल next level पे दिखाई देते हैं और हमारा overall lighting का जो experience है वो ना केवल बहुती खूबसूरत होता है बलकि हमारी photography और वीडियोग्रोफी में चार चांद भी लगाता है तो मैं बात करूँँगा दोस्तों आज Godox से कुछ light shipping tools की जो मेरे पास में आए है सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों हम Godox के MLCD 15 की जो की एक collapsible diffusion dome kit है और दूसरा जो product आप नेरे हाथ में देख पा रहे है यह है MLCS 1625 जो की collapsible soft tent kit है अब यह जो दोनो light shipping tools हैं दोस्तों यह आपकी Godox के जितने भी flashes हैं जादा तर उस पे काम करेंगे या आपके पास में जो भी Godox की lights हैं या outdoor flash हैं वहाँ पर आसानी से काम करेंगे उसके लावा अगर आपके पास में video lights भी है तो वहाँ पर भी light shipping tools जो है बहुत आसानी से काम करेंगे और आपकी photography, videography को अच्छे से elevate करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले करेंगे इसका unboxing, देखेंगे इसके खास features और फिर कुछ pictures में आपको लेके दिखाने वाला हूँ जिससे आपको idea आएगा कि एक अच्छा light shipping tool हमारी photography में हमारी कितनी help कर सकता है तो इस video पो छोड़के कहीं मज जाएगा Welcome back to my channel friends This is Manish Saxena Let's get started तो दोस्तो सबसे पहले हम unbox करेंगे ML CD15 Collapsible Diffusion Dome Kit को आज जैसे के आप screen पे देख पा रहे हैं लेकिन उसके पहले मैं आपको बता दूँँ दोस्तो यहाँ आपको मिल रहे तीन तरह के जो है आपको Head Adapter या Mount Adapter जोगे हमें इसे कह सकते हैं तो आपके पास में अगर मान लिजिए Godox की V8603 मॉडल है या V8602 है या आपके पास में TT600S है या AD200 है जिसके Square Head Flash है तो वहाँ पर यह बहुत असानी से काम करेगा उसके अलाबाद दूसरा जो है यहाँ आपको मिलता है Round Head Adapter यह आपके लिए Godox की जैसे V1 Series है या AD200 है वगयरा वगयरा लाइट्स के अंदर आप इस तरह का जो Round Head Adapter वाल है उसके साथ आप इसे यूज कर पाएंगे और तीसरा आपको मिल रहा है है आपके Godox Mount Adapter तो मैं इसे खोल लेता हूँ दोस्तो आप देख रहे हैं दोस्तो यह है एक छोटा सा अब यह जो है ना product थोड़ा सा मुझे plastic ही सा लगा But it's not bad अब इसका भी जो build quality है थोड़ा plastic ही सा लग रहा है मुझे But it's not bad यहाँ पर आपके silica gel मिल रही है और उसके बाद जो है हमारा real product जरा भार निकाल लेता हूँ तो यह है दोस्तो फाइनली हमारा MLCD 15 Collapsible Diffusion Dome Kit आप देख पा रहे हैं So it's very well designed और इसको हम अलग-अलग तरीक से use कर सकते हैं तो मैं अभी आपको इसे use करके दिखाने वाला हूँ चले खोलते हैं हमारे दूसरे light shaping tool यानि की MLCS 1625 Collapsible Soft Tent Kit को लेकिन उसके पहले मैं आपको बता दूँगा यहां पर भी आपको मिल रहे हैं तीन adapter अलग-अलग rectangle to round, round head adapter और Godox mount adapter यहां पर आप देख पा रहे हैं आपको V series के flashes हैं या TT series के flashes हैं या फिर आपकी V1 series के flashes हैं या फिर आपके ML series की video lights हैं या AD300, 400 pro है उस पे सब पे आप इसे इस Collapsible Soft Tent को use कर पाएंगे चलिए करते हैं जल्दी से इसका unboxing यह मैंने खोल दिया है अच्छी packing के साथ में है काफी और यहां एक adapter जो है इसमें लगा हुआ है तो टोटल तीन adapter है यह देखिए तो यह थोड़ा सा जो है build qualities की थोड़ी plastic ही है लेकिन काफी अच्छे से design किया हुआ है तो यह हमने खोल लिया हमारा जो real product है तो आप देख पा रहे हैं यह हमारी जो है यह पूरा एक tent kit है इस तरह से rectangle shape में अब इसे किस तरह से हम use करेंगे वो मैं आपको अभी practically करके दिखाने वाला हूँ अब जो unboxing करने के बाद पहला impression रहा दोस्तों वो यह रहा कि भाई यह जो accessory है यानि कि light shipping tool है यह wedding photographers के लिए बहुत ही काम की चीज है और अगर आप एक headshot photography आप portrait photography करते हैं तो उन लोग के लिए बहुत ही काम का product है उसके अलाबा दोस्तों अगर product photography आप करते हैं तो भी आपक आपके पास में V8 V8 8503 है या TT series के flashes है तो वो आसानी से इसमें सीधा लग जाएंगे और यहां पर आप देख रहे हैं कुछ अलग मेरे को यहां पर दो और adapters हैं तो मैं अगर आपको दिखाऊं यह वाला देखिए तो यह आपको यह कहलाता है basically round head adapter जो की आपकी AD200 या V1 series क आपके जो flashes है वहाँ पर आसानी से आप उसे लगा के उन flashes को इस पर यूज कर पाएंगे उसके बाद एक और आप देख पा रहे हैं यह adapter है जो की Godox Mount adapter है अब यह जो adapter है दोस्तों यह आपकी जो video lights है जैसे ML series की ML60 है ML30 है या AD300 Pro है AD400 Pro है उसके ओपर आसानी से आप इसे निकाल दिया दोनों का और यह मैंने इसलिए निकाला है कि मैं यूज कर रहा हूँ आज अपनी AD400 Pro ताकि मैं उसके ओपर यह सारे test shots लेकर आपको दिखा सकूँ किस तरह से हम light को shape कर सकते अलग लग तरह से तो मैं इसके लिए यूज करूँगा मेरा Godox का Godox Mount adapter और इसको दि चलती है अब दोस्तों मैंने this dome diffusion kit को almost 3 feet के आसपास दूर रखा है और आप देखने लाइट को में सीधा throw कर रहा हूँ and being a fashion photographer जब भी मैं close up shots, head shots या portraits रेता हूँ तो वहां मुझे लगता है कि मेरे पास में ऐसा solution होना चाहिए light shaping का कि जहां मुझे बहुत ज़दा weight जो है वो carry ना करना पड़े एक छोटे से light shaping tool में काम चल जाए और अब देखते हैं कि हमारा ये headshot कैसा निकल के आता है, camera setting up screen को देखी पा रहे हैं, लेते हैं पहला shot so now you can see beautiful एक headshot हमको मिला है, आप देख पारें कितना अच्छा picture है, चलो one more picture, yeah hold it, yes one more, yeah, one more same, same, same pulls तो आपने देखा दोस्तों, यहाँ पर हमें कितने अच्छे close-up headshots मिले हैं, अब जो अगला shot है, वो हम लेगे देखिए दोस्तों, इसको मैं कर रहा हूँ इदर, almost half, याने कि 180 degree के उपर, तो यह 360 का dome था, वो मैंने half करके, अब 180 पर कर दिया है, अब देखते है, effect हमें किस इस तरह से मिलता है, चलिए लेते हैं, एक shot, और देखते हैं कि यहाँ पर हमें इस lighting setup में, यह light shaping tool का, जो हमने भी 180 degree के, उसमें कैसा हमें, result मिलता है, beautiful, change, very nice, तो यहाँ पर, yes, yes, थोड़ा light face की तरफ करो, हाँ, उपर देखते हुए, हाँ, light की तरफ देखते हो face, हाँ, औ और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, हमें, यह दिखिए picture, तो आप देख रहे हैं, काफी अच्छा जो है, एक थोड़ा image के अंदर हमको, slightly आप देख पा रहे हो, बहुत ही subtle lighting मिली है, काफी directional lighting मिली है, और जितना light हमें face में चाहिए था, उतना ही light जो है, आप देख पा इस पे हमें model के उपर मिला है, and overall अगर हम इसको मैं थोड़ा सा close-up करके देख रहा हूँ, तो यहाँ मैं देख पा रहा हूँ कि light जो है, वो बहुत ही अच्छे से perform किया है, light यहाँ अवा spread ना होके, exactly जो हमारे subject पर ही, जितनी light required है, और light अच्छे से diffuse भी हुई है, कि full dome पे, और यहाँ पर देखिए हमको हलका सा इस तरह से आगे press कर रहा है, यह देखिए, तो इस shape के अंदर भी जो हम अच्छे से light को design कर सकते हैं, देखते हैं, इसके shots हमें किस तरह के मिलते हैं, चली लेता हूँ मैं अगला shot, और देखते हैं कि picture हमें कैसे यहाँ निकल क आती है, तो मैं थोड़ा सा light को थोड़ा सा middle में लेके आ रहा हूँ, ताकि हम अच्छे से model का face cover कर सके, तो लेते हैं shot, देखते हैं कैसे यह picture मिलती है, तो अब देखते हैं beautiful, एक और लेते है picture, yeah, थोड़ा सा, fold your hands, yeah, it's looking nice, fold, hold it, थोड़ा सा eyes half close हो रहा है, just more energy, yeah, very nice, one more, तो यहां पर आपने देखा, हमने जो है, अच्छा खासा portrait लिया उनका, और picture जो है, यहां पर बहुत ही अच्छी, जैसा कि मैंने आपको बताया, यहां पर काफी directional light मिली मुझे, और again, जैसा कि हम, जैसे light कई बार, जब हम बड़े light shaping tool यूज़ करते हैं, तो कई बार महां पर light diffuse तो ज़ादा होती है, बट कई बार spread भी होती है, तो उस तरह का spreadness जो है, वो यहां पर notice नहीं हुई, और light जो है, बहुत एच्छे तरीकी से हमारे subject पर fall हुई है, and you can see the result, अब दोस्तों बात करते हैं, अपने ML CS1625 soft tent kit की, तो यहां जैसे कि नाम से जाहर है, यह एक soft चोटा सा tent है, तो हम expect करते हैं कि काफी सारी softness जो है, वो यह produce करेगा हमारी images के अंदर, तो मैंने इसको लगा दिया है, अभी अपनी AD400 Pro के ओपर, तो यह काफी अच्छा सा combination बन जाता है, specially portrait photography के अंदर, तो यहां आप lighting पे setup देख पा रहे हैं कि मैंने model को भी बठाया है, और यहां पर अब हम जो है, एक पूरा photo shoot लेंगे, और देखते हैं कि pictures जो है, हमें किस तरह की मिलती है, और यहां पर light बहुत अच्छे से fall हो रही है, और जो हमारा tent है, यहां से light बिग्दम soft से निकल के आ रही है, या, look here, camera में look, तो आप देखते हैं कितना अच्छा soft effect skin क के उपर आया है, और आपने देखा बहुत ही खुबसूरत light आपको मिली है चेहरे के उपर, और यहां पर especially जब आप female model के साथ काम करेंगे, तो और भी आपको अच्छी softness मिलेगी, क्योंकि male models की generally skin जो है, वो उतनी soft नहीं होती है, but still you can see, जो उसका effect है, वो बहुत ही chin down, okay, one more, मैं थोड़ा सा पीछा दाता हूं, और यहां पर I am very happy with the results, क्योंकि यहां पर मुझे एक बहुत ही छोटे से lighting setup पे मैं यह सरी चीज़े achieve कर पा रहा हूं, तो आप देखते हूं, yeah, थोड़ा सा chin down, hmm, थोड़ा close, यहां पर, yes, very nice, तो मैं थोड़ा सा हिलाऊंगा light क थोड़ा सा light को direction और दे रहा हूं, and देखते हैं कि अब हमें shot कैसा मिलता है, beautiful, one more, yeah, so आप देखरें, light किती soft produce हो रही है, and it's performing really well, जो expectations थी, मुझे उससे जादा, यह light shaping tool लगा, क्योंकि मैं beauty dish भी use करता हूं, studio में, और भी काफी सारे light shaping tool, use करता हूं, बस यह छोटे से light shaping tool आप देखरों कितना अच्छा एक miracle सा किया है, यहां पर मुझे सबसे अच्छी चीज दोस्तों, यह लगी यहां पर, कि एक, इसका आप size देखिए, it's a very very small size light shaping tool, तो अगर मैं कहीं editorial work के लिए जा रहा हूं, या मैं कहीं portrait photography करने जा रहा हूं, किसी के, या किसी के घर में shoot कर रहा हूं, या अगर मैं इसे wedding photography में भी लेके जा रहा हूं, तो वहां पर आप देखरों कितना soft lighting produce कर रहा है, यह, छोटा सा हमारा, जिसे हम कह सकते हैं, छोटा सा tent है यह, और यहां पर आप क्योंकि यह collapsible है, तो आप इसको अलग-लग तरीके से shape कर सकते हैं, देखिए, इस आप देखरें, beautiful light, तो आप देखरें कि एक एक चीज जो है हमें face पे दिखाई दे रही है, चलिए अब इस से हम थोड़े से product के shoot भी करके देखते हैं कि product photography हम कर पाते हैं कि नहीं कर पाते हैं, तो मेरे इसाब से यह, जो आप देख पा रहे हो, यह tent जो है हमारा soft tent, product के लि आप आसानी से इसके ओपर कर पाओगे, so like if you have 2-3 speed lights and these kind of tents and dome diffusion, तो वहाँ पर वो जो kit है दोनो, वो दोनो आप kit को अपने हिसाब से adjust कर सकते हो, आपकी ज़रत के हिसाब से, product के हिसाब से, और कितनी light आपको चाहिए उसके हिसाब से, तो यहाँ पर आज जो मैंने light यूज क तो अगर आप एक ऐसा light shaping tool ढूंड रहे है, जहाँ पर आपको images में थोड़ी सी crispiness चाहिए, थोड़ा सा, आपको dramatic lighting चाहिए, तो भाई उसके लिए जो है dome, वो आपके लिए ठीक रहेगा, diffusion वाला जो हमने पहले shoot किया था, और यहाँ आपको थोड़ा सा soft look चाहिए, आपको skin जो है, male model है, female model की, जहाँ पर आपको थोड़ा सा soft effect दिखाना है, चाहिए beauty shots हो, या अगर आप wedding, pre wedding के shoots कर रहे हैं, जहाँ पर आपको थोड़ा सा romantic दिखाना है, softness दिखानी है, तो वहाँ पर जो है, यह light trend जो है हमारा, बहुत अच्छे से काम करेगा, so overall यह दोना product अब इसकी जो price है मुझे पता नहीं है, क्योंकि officially क्या price में आई, यह launch होने वाला है, but जो भी price आएगी वो आप dealer से confirm कर सकते हैं, overall मैं आपको थोड़ा सा इसके ऊपर पढ़के दिखाऊं, तो कुछ pricing जो है, यहाँ पर कुछ 3290 रूपी का MRP लिखा है, और शायद वो जो दूसरा हमारा dome diffusion kit था, उसका 2000 something है, तो वो आप dealer के पास जाओगे, तो obviously वहाँ discount आपको मिल जाएगा, but मेरे इसाब से किन लोगों के लिए है, अगर आपके पास में speed lights हैं, आपके पास में V1 series के flash हैं, या आपके पास में videos की, आपके पास में ML series के video lights हैं, या AD300, AD200, AD100 या AD400 lights हैं, तो वहाँ पर ये kit जो है, बहुत अच्छे से perform करेगी, आपको specially headshots में, portraits के अंदर आपको बहुत ही helpful रहेगी, so आज के लिए तरह रखते हैं दोस्तों, जल्दी मिलते हैं, फिर नए video के साथ, thanks for watching.